आयर्विद विच आमली दा बहुत ज्यादा महत्तव है। सच श्रियकाल जी, मैं हाँ डॉक्टर गगन प्रीत को और ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयर्विदिक रसोई। सच श्रियकाल जी, मैं हाँ जान दे हाँ एस नू बढ़ान दी पूरी विदी। तिनाल ही तिन चार हरिया मिर्चां। होन एक पतीला लेके एस दे विच असी खुला पाणी पालवांगे। पाणी नू असी उबाला देना है। जदों तक पाणी चंगीत्रा नहीं उबलदा। उनी देर तक असी इस नू तेज गैसते राख देांगे। पाणी नू टाक के राख दियो ताकि इस दे अंदर पाफ बन जाए। पाणी दे विच पाफ बन गई है। आमल्या नू एस तरह स्टीम करनते मैंनू 7-8 मिनिट लग गए हन। तुसी अपने हिसाबनल चेक भी करना है वाद तो वाद 10 मिनिट लग गए। आमला ओवर स्टीम भी नहीं होना चाहिदा कि बहुता ही पोला हो जावे। ते ना ही बहुत सक्त होना चाहिदा है कि असी एस नू खोल ना सकीए ते टुकडे ना कर सकीए। जिन्नी देर तके दो-तिन मिन्ट होर स्टीम हुनदा है थोड़े असी मसाली ले लेने हां साबत जेडे की अचारली काम मौनगे। एदे वास्ती मैं अद्दा क चम्मच जीरे दा ले रही हां। अद्दा चम्मच असी मोटा तनिया जेडा है वो लेना है साबत तनिया। अद्दा ही चम्मच असी मेथी ले रही हां। मेथी दे बीज जेडे हंदेने। पूरा एक चम्मच पारकी असी सौफ दा लवांगे मोटे सौफ। ते एस तो इलावा बहुत ही छोटा जा टुकडा या एक चुथाई चम्मच काला नमक ए ले रही हां। एस सारे मसाले असी साबत ले ले हन। एस तो इलावा अद्रक ते हल्दी जेडी असी लई सी एस नूँ छोटे छोटे टुकड़यां दे विच बरी कट लिया है। ओ असी एस दे विच मिला लवांगे। हरिया मिर्चा में बिल्कुल साबत ही लओंगी। जे तुसी ज्यादा करारा खा सकदे हो ता उस नूँ भी ब्री कट के पाया जा सकदा है। पर क्योंकि मैं ज्यादा स्पाइसी नहीं बनाणा चौन दी। सिरफ एस दे विच हरिया मिर्चा नू तड़कना है ता मैं ना नू साबत ही रख रही हा। असी थोड़ा जया एक चुथाई चम्मच या अद्दा चम्मच दे लागपक सरों दे दाने भी लैलमांगे। हींग भी तुसी एस विच पा सकते हो जड़ी कि मैं पुल गई हां पर हुंदास रही हां तुसी एदे विच एक चुथाई चम्मच हींग दा भी पाया जा सकता है। हुण आमले बिल्कुल स्टीम हो गए ने एनने की असी सॉफ्ट करने हां गलाणे ने बस थोड़े पोले हो गए जिनननों असानी नल खोल्या जा सके। एनननों असी ठंडा कार लवांगे। ठंडा कारके फिर बीज अलाग करने हां ते एस ते टुकडे कार लाने हां। वैसे ता इनननों में नाल दी नाल ताजा ही तड़क लओंगी पर जे तुसी बहुत ज्यादा लंबा समा इनननों रखना चौन दे हो ता जदो असी इस तरह टुकडे कट ले तुसी इनननों थोड़ा हवा लगवा सक दे हो थोड़ी जी तुप लगवा सक दे हो जिस दे नाल ये थोड़े ड्राई हो जान पर जे तुसी थोड़ा अचार बना दी हो जिवे अद्धा किल्लों आमले अंदा जड़ा हफ्ते दे अंदर अंदर खतम हो जाएगा ता असी इननों बिना सुकाए बिलकुल एसे तरीके ही वर्थ सक दे हा जिवे फ्रेश नाल दी नाल ही ये 10-15 मिंट विच रेस्पी जड़ी है वो तियार हो जाएगी आईरवेद दे हिसाब नल आमला अमरित है ते रसाइन है बहुत ही ज़्यादा चंगा फल है ये तिनना दोशा नों बैलन्स करदा है दुनिया दे कोई वे बिमारी होवे ओस विच आमले दी वर्थों किती ज दा सकती है पर अलाग लग तरीक्यां दे नाल होन जेडा असी अचार त्यार कर रहे हैं इस देविच हल्दी है इस देविच अद्रक है इस विच असी मसाले पाई हैं असी सारे जान दे हां कि ये सारिया चीज़ां गरम हन आमला आप ठंडी तासीर्दा है इस करके इनना सा पारे मसालिया नू ये बैलन्स कर लगा होने मसाले असी आमले नाल खा सक दे हां दूसरी चीज ए है कि आमले दे विच नमक नू छाड़के बाकी दे पंजो रास हुन दे हन ता हाई बीपी दे पेशन जेडे हन जेओ आमले नू जिविच असी स्टीम कीता है होन एस से तरी एस आमले दा छोटा छोटा टुकडा रोजाना तिन्नो टाइम भी अपने खाने ना लेंदे हन ता है हाई बीपी नू कंट्रोल करन विच मदद करदा है अचार ना बनाओ बस दो कामले रोजाना स्टीम कर लो तेस नू खालो एस दे विच नमक बिलकुल भी नहीं है कुद ज्यादा जोडा दा दर्दरेंदा है या वात रोग है बहुत पतले हन अध्रांग दी शिकायत है या जिवे हाथ पैर बहुत ज्यादा कंब दे हन एस तरह दे रोगी आमले नू तेल तेल विच वी तल के त्यार कर सकते हन जे बहुत ज्यादा वात दोश वद्या होवे पर वैसे वात ते कफ रोगियां लेई, सरोंधा तेल ठीक है आम तोरते असी इसनों खान विच वर्त देहा तेल नो असी बहुत ज़्यादा साडना नहीं है जिवें हलका जया गरम होवे ते पाफ जी निकलनी शुरू होवे उसे वेले सारा मसाला असी इस विच तलना शुरू कर देना है क्योंकि ज़्यादा गरम होएगा ते बिलकुल सड जाएगा इसनों असी दोख मिनट फ्राई करना है इस सारियां चीज़ा नो तेल दे विच इस जड़ी रेसिपी है पित रोगी यानि कि जिनननों बहुत हीट है गरमेश है उनना दे लईता ज्यादा वदिया नहीं है क्योंकि इसनों सी गरम तरीके नल बना रहे है उनना लई आमले नो वर्तन दे होर कई तरीके हैं अगे दिया रेसिपीज जड़िया होर आमले दे पावांगे ता ओदे विच मैं एसनों डेटेल विच दसूंगी पर जड़े वात ते कफ रोगी हैं जिनननों गठिया है आम वात है जोडा दा दर्द रेंदा है हमेशा सिर्दर्द बन्या रेंदा है ते गैस ब्लोटिंग हुंदी है पुख नहीं लग दी खाना बिल्कुल सही तरह डाइजेस्ट नहीं हुंदा मेटाबॉलिजम स्लो है कबज रेंदी है ओना सार्या लई ए बहुत ज्यादा वदिया है जिना नू सा, दमा, बलगम, रेशा एस तरह दिया दिकता है ओना दे लई वी आमला जड़ा है एस तरीके जड़ा अचार सी त्यार कर रहे हा ए बहुत चंगा है तुसी हरी मिर्च ओदो ही खानी है जदो तो हानू पचदी है नहीं ता मेरी तरह साबत एस विच पादयो थोड़ा बहुत फ्लेवर आ जान्दा है ए बिल्कुल वी आचार बहुत स्पाइसी नहीं बनेगा हल्दी ते अद्रक इम्म्यूनिटी बूस्टर हन रोगा नू खतम कर दिया हन जिना दे अंदर अलर्जी है उना लई बहुत ज्यादा वधिया काम करदा है जिना नू स्किन अलर्जी है या फिर जिना नू खांग जुकाम छिक्कां बहुत ज्यादा ओंदिया हन नजला हमेशा बनेआ रेंदा है उना लई वी ए अचार बहुत वधिया कम करेगा लंग्ज नू स्ट्रेंथन करनते वी ए चंगा कम करदा है हुन असी दोख मिनट से क्या सी तड़के नू जड़ा आमला सी स्टीम कीता सी ओ एस दे अंदर पादेता ते नाल ही असी कुछ मसाले पादे आंगे अपने स्वाध्य अनुसार मैं एस विच जीरा पाउडर पा रही है थोड़ी हल्दी पादे हूंगी हल्दी क्योंकि अपने कच्छी भी पाई है तब बहुत जादा नहीं पावांगे थोड़ी जी पादे आंगे लाल मिर्च थोड़ी जी अपने ही साबनल पादे नहीं है ते नमक स्वाध अनुसार पा लेना है ते दो तिन मिंट इसनों सेकांगे अचार बिल्कुल त्यार हो जाएगा एस अचार नों तुसी ताजा तुरंत भी खा सकदे हो ते दूसरी चीज है कि जैसी इसनों दोख दिन रख दियांगे ता जड़ी सौफ ने जड़ी मेथी असी असी अंदर पाई है एप पोल्ली हो जाएगी ता है होर वी जवादा स्वाध हो जानदा है एसनों असी जदो ठंडा करके स्टोर करना है ता एस वी थोड़ा सरों दा तेल असी होर पाके रख सकदे हा जैसी इसनों लंबा टाइम चलाओना है जिवें 15 वी दिन एक महीने लई तुसी रखना है तक इसे सुक्के जार दे विच पाके थोड़ा सरों दा तेल होर पादे हो ते हमेशा जदो भी कड़ना है कोई लकड़ दा चम्मच या बिल्कुल सुक्के चम्मच नल कड़ो गिल्ले हाथ या कोई आट्टे वाले हाथ इसनों ना लगाओ फिर असी इसनों लंबा टाइम चला सकदे हा पर जादा वदिया यही है कि इसनों जल्दी जल्दी बनाओ जिनना सीजन अपने कुल है तब 15-15 दिन बाद असी इसनों फ्रेश बनाके ले सकदे हाँ जेड़ा वात दोष है एस दा इलाज है मदूर अमल ते लवन अमल ते लवन खटास दे नमक हुन इस दे विच है बाखि गरम स्पाइसज वात दा इलाज है ओव है असी इदे अदर पाई ने इस दे अंदर कशाय कटू रस भी है, सिरफ नमक इस दे अंदर नहीं है, ए अपना रस ही आमले दा कटू तिक्त कशाय, इस करके कफ शामक है, बाकी जडे मसाले हन, उनना विच भी इस तरह दा रस हुंदा है, हरी मिर्च है, अद्रक है, ते नाल हल्दी है, इस सारियां चीज बिल्कुल नहीं हो रहा, किसे भी कोशिश करन तो बाद, तै इस तरह दियां चीजां एपटाइजर दा काम कर दिया ने, बहुत वदिया, जिनना नू पुख नहीं लग दी, ओ खाने तो पहला लैन, तब पुख लगेगी, जिनना नू खाना हजम नहीं हुंदा, ओ हो, खा अलका खाना खाना हुंदा है, कोई बहुता असी जादा पारी खाना उस टाइम ते नहीं खाना हुंदा, ता असी सिरफ एस अचार नाल भी एक फुल का खा सकते हां, तो साड़ा डिनर हो जानदा है, एप बहुत हेल्दी ऑप्शन है, एसे तरह असी कुछ चटनिया बना के भी रख सकते हां, अद्रक, लसन, आम ले दिया, जिदियां रैसिपीज मैं अग्गे लेके आऊंगी, ओवे ऐसे डिनर दे लेई हूज कर सकते हां, जरूरी नहीं कि ऐसी रात नो बहुत जादा है भी कोई सबजी बना के खाना है, टाइबटेज यानि के शूगर दे रोग अचार, तुसी सर्दी पार खा सकते हो, तिन्नो वक्त दी रोटी देनल खा सकते हो, कोई नुकसान नहीं करता। इसे करके एसनो रसायन या फिर एंटी एजिंग द्रव्या दे विच्वी गिन्या गया है, सब तो उपर रख्या गया है। चकर भी बंद करनी है, या सिरफ असी अज एक सूरे नमस्कार करना है, फिर पांज करने हन, फिर दस करने हन, इस तरह करके छोटे-छोटे स्टेप्स अपनी जिंदगी विच्वी इन्वाल्व कर दे जाओ, इस सारी उमर ही करना पएगा, इस ता कोई शॉटकट नहीं है, ये जर्नी बहुत दिल्चस्प है, स्लो है, पर जो भी चेंजिस तुसी मसूस करोंगे, वो पर्मनेंट होनगिया, ओना दे कोई साइड इफेक्ट नहीं, सगो दो हानू फाइदा ही फाइदा नजर आएगा, एसे सुनेहे देनाल, मैं लेंदी हां विदा, मिलांगी अगली रेसिपी देनाल ते अगले सुनेहे देनाल, ता तक लेई सत्षिर्यकाल